हेलो साथियों, YCT books official में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं mahendra pratap प्राचीन इतिहास के श्रृंखला सिंधु घाटी सभ्यता के सेट नंबर फोर में सुपर थर्टी क्वेश्चन से आज व्याख्या सहित हल कराने वाला हूं, जो सुपर थर्टी क्वेश्चंस के सेट नंबर फोर है। तो आइए देखते हैं सुपर थर्टी क्वेश्चंस के व्याख्या सहित हल, जो आपके विभिन्न एग्जाम में बहुत उपयोगी सिद्ध होने वाले हैं। देखते हैं आज के सुपर थर्टी का पहला क्वेश्चन सेट नंबर फोर का। पूर्ण विकसित harappa सभ्यता लगभग कितनी शताब्दियों तक जीवित रही? पूर्ण विकसित, पूर्ण विकसित मीन्स कंप्लीट डेवलपमेंट harappa सभ्यता लगभग कितनी शताब्दियों तक जीवित रही? ऑप्शन है चार शताब्दी, पांच शताब्दी, सात शताब्दी और तीन शताब्दी। तो इसका सही उत्तर होगा, इसका सही उत्तर होगा पांच शताब्दियों तक पूर्ण विकसित सभ्यता जीवित रही। रेडियो कार्बन डेटिंग के अनुसार ऐसा कहा जाता है कि चौबीस सौ ईसा पूर्व से लेकर चौबीस सौ ईसा पूर्व से लेकर के सत्रह सौ बीसी, सत्रह सौ बीसीई तक harappa सभ्यता अपने चरमोत्कर्ष पर रही, जिसमें से चौबीस सौ बीसी से लेकर के चौबीस सौ बीसी से लेकर के दो हजार बीसी तक, लगभग दो हजार बीसी तक, इसके बीच में ये पांच शताब्दियों तक, लगभग उन्नीस सौ और दो हजार ईसा पूर्व तक, लगभग पांच शताब्दियों तक पूर्ण विकसित harappa सभ्यता अपने चरमोत्कर्ष पर रही, ऐसा रेडियो कार्बन डेटिंग के द्वारा बताया जाता है। तो हमारा सही उत्तर क्या होगा? पांच शताब्दियों तक। हमारा सही उत्तर क्या होगा? पांच शताब्दियों तक पूर्ण विकसित harappa सभ्यता अपने चरमोत्कर्ष पर रही है। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है, लोथल और चन्हूदड़ों का सर्वाधिक महत्वपूर्ण उद्योग क्या था? दो साइड से दिए गए हैं, ये दो साइड्स हैं, लोथल और चन्हूदड़ों का महत्वपूर्ण उद्यम, उद्यम मीन्स उद्योग क्या था? यहां दिया गया है ऑप्शन ए जहाज निर्माण, ऑप्शन बी मनका उत्पादन, ऑप्शन सी हथकरघा वस्त्र उद्योग और ऑप्शन डी धातु कर्म उद्योग। अर्थात लोथल और चन्हूदड़ों के लोगों का मुख्य व्यवसाय या मुख्य उद्यम कार्य क्या था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मनका उत्पादन। क्या हो जाएगा? मनका उत्पादन। साक्ष्यों के आधार पर बात करें तो harappa में harappa सभ्यता में लोथल और चन्हूदड़ों से मनके बनाने के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, अवशेष प्राप्त हुए हैं। मनका क्या होता है? मन का माला बनाया जाता था। क्या? माला। माला किससे बनाते थे? माला धातुओं से भी बनती है और पत्थर मिट्टियों के साथ भी उपयोग करके बनाया जाता है। तो इसमें जो मन का उत्पादन का कार्य होता था, वे मिट्टियों को पकाते थे, छेद करते थे, उसमें तागा या धागा डालते थे और उसको जन सामान्य के आभूषण के लिए मार्केट या बाजारों में बेचा करते थे। तो ये एक प्रमुख उद्यम कार्य था। जन सामान्य लोग इस प्रकार का माला, इस प्रकार के आभूषणों का इस्तेमाल अधिकाधिक करते थे। तो साक्ष्यों के आधार पर बात करें तो लोथल लोथल से और चन्हूदड़ों से मनके बनाने के पर्याप्त साक्ष्य मिले हुए हैं। तो हमारा सही उत्तर क्या होगा? मन का उत्पादन। ओके, देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, हड़प्पाकालीन नगरों पर कौन शासन करता था? हड़प्पाकालीन की जो खुदाई हुई है, इसमें राजनीति के विषय में अगर बात करें तो शासन का स्वरूप कैसा था, शासन प्रशासन किस आधार पर होता था, इसके पर्याप्त साक्ष्य नहीं मिले हुए। क्यों? क्योंकि इसकी लिपियों को अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है। फिर भी देखते हैं इसमें ऑप्शन में क्या दिया गया है। तो ऑप्शन की बात करें तो इसमें है राजा। हड़प्पाकालीन नगरों का, नगरों पर कौन शासन करता था? ऑप्शन ए है राजा, ऑप्शन बी पुरोहित राजा, ऑप्शन सी व्यापारियों का अल्पतंत्र, ऑप्शन डी शासन व्यवस्था अज्ञात है। अगर बात करें तो इन चारों ऑप्शन के हिसाब से हड़प्पाकालीन या सिंधु घाटी सभ्यता की शासन व्यवस्था अज्ञात है। क्या है? शासन व्यवस्था अज्ञात है। वहां पर स्पष्ट शासन व्यवस्था के प्रमाण नहीं प्राप्त होते हैं जब तक उस लिपि को पढ़ नहीं लिया जाता। लेकिन एक चीज तो अवश्य ज्ञात है कि शासन व्यवस्था थी, क्योंकि इतने बड़े सभ्यता को संचालित करने के लिए, उसको व्यवस्थित और सुव्यवस्थित करने के लिए शासन व्यवस्था का होना अति आवश्यक है और शासन व्यवस्था अवश्य थी। लेकिन किस प्रकार की शासन व्यवस्था थी? राजाओं का शासन था, पुरोहितों का शासन था, क्या लोकतंत्र था, क्या व्यापारियों के द्वारा शासन किया जाता था, क्या अमीर वर्गों के द्वारा शासन किया जाता था, क्या जनसामान्य के द्वारा शासन किया जाता था, क्या किसी वर्ग विशेष के लोग शासन करते थे? इसमें अभी बहुत ज्यादा भ्रम की स्थिति बनी हुई है। तो हम स्पष्ट और निष्कर्ष रूप से यही कह सकते हैं कि शासन व्यवस्था क्या है, अज्ञात है। ओके, अब देखते हैं अगला महत्वपूर्ण प्रश्न। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सी सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे प्रमुख विशेषता है? सिंधु घाटी सभ्यता में अगर देखें तो कई विशेषताएं पाई गई हैं। सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे प्रमुख विशेषता कौन सी है, इस ऑप्शन के हिसाब से देखेंगे। अर्थ अर्थव्यवस्था, ऑप्शन बी धार्मिक जीवन, ऑप्शन सी नगर योजना, ऑप्शन डी सामाजिक जीवन। तो सबसे प्रमुख विशेषता इस पूरे सभ्यता की बात करें तो नगर योजना क्या थी? नगर योजना हमारा सही उत्तर होगा। क्यों? क्योंकि जो नगर के अवशेषों का साक्ष्य मिला हुआ है, जो अवशेष प्राप्त हुए हैं, उसके हिसाब से ऐसा माना जाता है कि harappa सभ्यता या सिंधु घाटी की सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी। नगरीय सभ्यता होने के पर्याप्त और पूर्ण साक्ष्य प्राप्त होते हैं। तो नगर योजना वहां पर बहुत विकसित थी। जैसे कि अगर देखें आधुनिक समय से जोड़ करके देखें तो नगरों में जैसे सड़क होती है, नगरों में किले या बड़े बड़ी इमारतें बनाई जाती हैं, नगरों में नालियों की व्यवस्था, नगरों में सफाई की व्यवस्था, नगरों में सुव्यवस्थित भवन निर्माण, नगरों में अन्य प्रकार के आधुनिक सुविधाओं से संबंधित harappa काल में कई अच्छे अवशेष प्राप्त हुए हैं, जिससे यह पता चलता है कि नगर योजना उनकी बहुत विकसित सभ्यता थी। जो समकालीन विश्व की अन्य सभ्यताएं थी वहां से तो विकसित सभ्यता नजर आती है। तो सबसे प्रमुख विशेषता क्या थी? नगर योजना। अर्थव्यवस्था की बात करें तो अर्थव्यवस्था वैसे हर कालखंड में अलग अलग स्वरूप लेती रही है। जैसे जैसे राजा और राज शासन प्रशासन और जन सामान्य को अवसर मिलता था, उसी हिसाब से यह अलग अलग स्वरूप में अलग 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 कालखंडों में अलग अलग स्वरूप में रही। धार्मिक जीवन की बात करें तो वैदिक काल में धार्मिक जीवन अपने चरमोत्कर्ष पर था। फिर छठी शताब्दी ईसा पूर्व के बाद की बात करें तो जैन धर्म और बौद्ध धर्म अपने चरम उत्कर्ष पर था। राजपूत काल में अगर बात करें तो इसमें बहुत मिक्सअप नजर आता है। इसमें जैन, बौद्ध, हिंदू धर्म ये सभी अन्य संप्रदाय अलग अलग बटे होते हैं। अगर और उसके बाद बात करें तो भारतीय क्षेत्र में विदेशियों के आक्रमण से एक संक्रमणाधीन समाज और संक्रमण संक्रमित धार्मिक एटमॉस्फेयर का निर्माण होता है। तो धार्मिक जीवन भी इसमें एक किसी एक विशेष कालखंड से जोड़ करके देखना उचित नहीं है। और सामाजिक जीवन सामाजिक जीवन की बात करें तो अगर मनुष्य आदिकाल से नवपाषाण काल से अगर बात करें तो जब से समुदाय में रहने लगा, उसके बाद सभ्यताओं का दौर शुरू हुआ, उसके बाद एक सुव्यवस्थित सामाजिक राजनीतिक आर्थिक जीवन शुरू हुआ, तो समाज हर समय हर कालखंड में अलग अलग इसका स्वरूप रहा है। लेकिन नगर योजना, harappa की नगर योजना अपने आप में एक विशेष कालखंड से संबंधित होने के कारण यह एक प्रमुख विशेषता मानी जाती है। तो हमारा ऑप्शन नंबर सी नगर योजना सिंधु सभ्यता की प्रमुख विशेषता थी। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है harappa सभ्यता के तहत वह एकमात्र जगह कौन सी है जहां 216 मीटर लंबा एवं 37 मीटर चौड़ा एक नौका घाट अवस्थित है? आप देख लीजिएगा, इधर देखिएगा, ठीक। harappa सभ्यता के तहत एकमात्र जगह कौन सी है, एकमात्र स्थल कौन सा है जहां 216 मीटर, क्या बात कर रहा है, 216 मीटर और 37 मीटर, 216 मीटर और 37 मीटर लंबा चौड़ा एक नौका घाट। नौका घाट को हम बात करें तो इसको हम गोदीवाड़ा भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? गोदीवाड़ा। अब तो आपको पता लग गया होगा कि गोदीवाड़ा से कौन सा स्थल इसमें सही होगा। ऑप्शन के हिसाब से देखें तो कालीबंगा, कोटदीजी, लोथल, रोपड़ या रूपर लिखा है, लोज रोपड़ होगा पंजाब में जो पाया गया है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? लोथल। लोथल में 216 और लंबा और दो सौ सही सैंतीस मीटर चौड़ा एक नौका घाट प्राप्त हुआ, पक्का, जो ईंटों से निर्मित है और भोगवा नदी के तट पर स्थित है। और यह कहां पर है? लोथल नामक स्थल से संबंधित है। तो हमारा सही उत्तर होगा लोथल। लोथल कहां पर है? गुजरात के कच्छ जिले के भचाऊ तालुके में स्थित है, भोगवा नदी के तट पर है। और यह गोदीवाड़ा या नौका घाट या बंदरगाह या डॉकयार्ड, कई अलग अलग नामों से आप बोल सकते हैं, समझ सकते हैं। तो इसका सही उत्तर होगा लोथल। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है अगला प्रश्न है सिंधु घाटी सभ्यता के पतन के संबंध में दिए गए निम्नलिखित तथ्यों में से कौन सही ढंग से सुमेलित है? पतन से संबंधित कुछ सिद्धांत दिए गए हैं, देखते हैं कौन सा विकल्प सही सुमेलित है। तो लिखा गया इसमें गार्डन, गार्डन बताते हैं कि विदेशी आक्रमण, यस गार्डन चाइल्ड, पूरा नाम है we Gordon Childe. Gordon Childe का मानना है कि विदेशी आक्रमण से सिंधु सभ्यता का पतन हुआ था। तो इसका मतलब है कि इसमें का, इसमें हिंदी में लिखा है का वाला क्या है ऑप्शन सही है। We Gordon Childe and Mortimer Wheeler महोदय का मानना है कि सिंधु सभ्यता का पतन विदेशी आक्रमण से हुआ, ये सही है। दूसरा देखते हैं ऑरेल स्टाइन। ऑरेल स्टाइन की बात करें तो ऑरेल स्टाइन का कहना है कि जलवायु परिवर्तन, जलवायु परिवर्तन के द्वारा इसका पतन हुआ, ये भी सही है। खा क्या है, ये भी सही माना जाता है। ऑरेल स्टाइन महोदय का कहना है कि जलवायु परिवर्तन, जलवायु परिवर्तन का मतलब कि लंबे समय तक जलवायु में बड़ा परिवर्तन देखने को मिला, जिससे कि वहां का जीवन अस्त व्यस्त हो गया, या तो लोग छोड़कर चले गए या तो वह सभ्यता धीरे धीरे पतन की अवस्था की तरफ चली गई। ओके, ऑप्शन देखते हैं अगला। अगला हमारा विकल्प रहेगा भौगोलिक घटनाक्रम से संबंधित है। डैलेस, डैलेस महोदय का कहना है कि भौगोलिक घटनाक्रम ऐसा बना जिससे कि सिंधु सभ्यता का पतन हो गया, तो ये भी हमारा क्या होगा, सही होगा। डैलेस महोदय का कहना है कि भौगोलिक घटनाक्रम की वजह से सिंधु सभ्यता का पतन हुआ। भौगोलिक घटनाक्रम का मतलब कि भूगोल में या वहां की जो भौगोलिक स्थिति थी उसमें परिवर्तन आया, जैसे बाढ़ या अन्य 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 घटनाओं से संबंधित भी इसको जोड़ा जा सकता है। वी एन मिश्रा घा का कहना है कि वी एन मिश्रा भूगर्भ स्थलीय परिवर्तन। भूगर्भ स्थलीय का मतलब जमीन के अंदर कुछ उथल पुथल, जैसे भूकंप टाइप के या जो भूस्खलन टाइप के या अन्य परिवर्तन जो देखे गए, तो ये भी हमारा क्या सही होगा। इस तरीके से चारों सही सुमेलित हैं, तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा? का खा गा घा, अर्थात ए बी सी डी, ये चारों सही माने जाएंगे। तो इनको आप देख करके जाइएगा, ये इंपॉर्टेंट ये इंपॉर्टेंट प्रकार का प्रश्न है। इस प्रकार के प्रश्न एग्जाम में आते हैं कि पतन और उसके सिद्धांत देने वाले वैज्ञानिकों या महत्वपूर्ण विद्वानों या इतिहासकारों के नाम से मिलान करना रहता है या सही सुमेलित करना रहता है या कथन या कारण से संबंधित प्रश्न भी बनते रहते हैं। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है इसमें, अगला प्रश्न है सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत कौन सी है? सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत, ऐसे तो सिंधु घाटी सभ्यता में कई प्रकार की इमारतें पाई गई हैं, ठीक है। तो देखते हैं मोहनजोदड़ो का महाजलकुंड, मोहनजोदड़ो का स्नानागार, harappa का राजा का महल, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो हमारे पास चार विकल्प हैं, तो चार विकल्प में सबसे बड़ी इमारत कौन सी थी? तो इसमें से अगर बात करें तो सबसे बड़ी इमारत इसमें से कोई नहीं, उपरोक्त में से कोई नहीं। क्यों? क्यों की बात करें, सबसे बड़ी इमारत जो मिली हुई है वह अन्नागार है। क्या है? अन्नागार। अन्नागार पूरे सिंधु सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत है। मार्शल महोदय ने समकालीन विश्व का आश्चर्यजनक नमूना बताया है। क्या बताया? समकालीन विश्व का आश्चर्यजनक निर्माण या आश्चर्यजनक सैंपल बताया, नमूना बताया है, क्योंकि ऐसे निर्माण जो कार्य किए गए हैं एक महत्वपूर्ण स्थल की वजह से, और उसकी जो उस समय एक विशाल विशालतम आकार भी था, और ऐसे सभ्यता के लोग, इतने पुराने जमाने के लोग इतनी बड़ी इमारतें कैसे बना सकते थे, इसलिए उसे आश्चर्य निर्माण बताया है। कौन? मार्शल महोदय ने आश्चर्यजनक निर्माण बताया। किसको? अन्नागार को। ओके, अन्नागार को मार्शल ने आश्चर्यजनक निर्माण बताया। तो अन्नागार इस ऑप्शन में है ही नहीं है, तो हम क्या लगा, उपरोक्त में से कोई नहीं। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, सही उत्तर चुनिए। मोहनजोदड़ो के महान स्नानागार, मोहनजोदड़ो के महान स्नानागार की खोज किसने की थी? स्नानागार की खोज किसने की थी? ऑप्शन है Marshall, Madhav Swarup Vats, R D Banerjee, Cunningham. तो चार विकल्प दिए गए हैं, इसका सही उत्तर होगा आर डी बनर्जी। क्या होगा? स्नानागार का पता किसने लगाया था? आर डी बनर्जी ने लगाया था। आर डी बनर्जी, राखाल दास बनर्जी। राखाल दास बनर्जी ने 1922 में 1922 में मोहनजोदड़ो की खुदाई शुरू की। मोहनजोदड़ो की खुदाई शुरू की और इन्होंने बताया कि मोहनजोदड़ो में स्नानागार स्नानागार की खोज इन्होंने ही की थी। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न होगा हमारा, harappa संस्कृति से जुड़ा स्थल रंगपुर किस नदी के तट पर स्थित है? रंगपुर, रंगपुर किस नदी के तट पर स्थित है? सिंधु, झेलम, भादर, दस्त। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा भादर नदी के तट पर स्थित है। रंगपुर कहां पर है? रंगपुर गुजरात में है। कहां पर है? रंगपुर गुजरात में है। गुजरात की साइट है। गुजरात में लोथल भी है, गुजरात में धौलावीरा भी है, गुजरात में रंगपुर भी है और यहाँ भादर नदी है, उसी के तट पर स्थित है। और यहाँ से harappa काल के कई प्रकार के महत्वपूर्ण अवशेष भी प्राप्त हुए हैं। तो रंगपुर, एक चीज और बता दें, जो नदियों के किनारे बसे हुए प्रमुख स्थल मिले हुए हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप इस इस प्रकार के प्रश्नों को भी देख लेना कि कौन से स्थल किस नदी के किनारे हैं, इससे भी प्रश्न, एक प्रश्न तो पक्का है, इससे बनता ही बनता है। ओके, अगला देखते हैं। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता का प्रसिद्ध नगर harappa स्थित था। harappa कहां पर स्थित था? न किस नदी के तट पर स्थित था? प्रश्न आ गया। अभी मैंने बताया नदी नदी के किनारे बसे harappa कालीन स्थलों को देख करके जाना है। तो ये harappa किस नदी के किनारे स्थित था? लोग इसमें कंफ्यूज रहते हैं, सिंधु नदी लगाएं या रावी नदी लगाएं। तो इसका ऑप्शन देखते हैं, सिंधु नदी के तट पर, रावी नदी के तट पर, गंगा नदी के तट पर, सरस्वती नदी के तट पर। तो यहाँ पे चार प्रमुख नदियां दी गई हैं। ये चार नदियों की बात करें तो इसका सही उत्तर होगा रावी नदी के तट पर। harappa किस नदी के किनारे? रावी नदी के तट पर। सिंधु नदी की बात करें तो ये मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के तट पर है। गंगा नदी के गंगा नदी के तट पर कोई स्थल नहीं मिला हुआ है। ओके, सरस्वती नदी के तट पर सर्वाधिक स्थल, सर्वाधिक स्थल की बात करें तो सर्वाधिक स्थल सरस्वती नदी के तट पर ही पाए गए हैं। सर्वाधिक का मतलब है कि सिंधु घाटी सभ्यता में लगभग 1400 या 1500 स्थल अभी तक खोजे जा चुके हैं। तो सर्वाधिक सरस्वती नदी, सरस्वती नदी जो घग्गर नदी और सरस्वती नदी जो अब विलुप्त हो चुकी है, उस नदी के किनारे सर्वाधिक harappa कालीन स्थल पाए गए हैं। और harappa रावी नदी में और मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के तट पर बसा है। इसी प्रकार से मांडा चिनाब नदी के किनारे है और दायमाबाद प्रवरा नदी के किनारे है, आलमगीरपुर हिंडन नदी के किनारे है और लास्ट पश्चिमी क्षेत्र में देखेंगे तो पश्चिमी क्षेत्र में है सोरतुघई, मुंडीगा, सुतकांगेडोर, सुतकांगेडोर दास्क नदी के तट पर स्थित है। तो इस प्रकार से जो भी स्थल मिले हुए हैं किसी ना किसी नदियों के किनारे अवश्य ही मिल जाएंगे। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है हमारा, वह सैंधव पुरा स्थल जहां झूकर झाकर संस्कृति विकसित हुई। झूकर झाकर संस्कृति किस स्थल पर विकसित हुई है? ऑप्शन है सुरकोटदा, चन्हूदड़ो, लोथल और काली बंगा। तो इसका सही उत्तर होगा चन्हूदड़ो। चन्हूदड़ो झूकर झाकर संस्कृति जो विकसित हुई है वह कहां पर है? चन्हूदड़ो पर, चन्हूदड़ो पर है। चन्हूदड़ो की बात करें तो इसमें चन्हूदड़ो कहा जाता है कि यह मोहनजोदड़ो से लगभग 130 किलोमीटर दक्षिण में, मोहनजोदड़ो से 130 किलोमीटर दक्षिण मतलब कि नीचे की तरफ मैप में देखेंगे, 1934 में एनजी मजूमदार ने चन्हूदड़ो की खुदाई करवाई और आगे चल करके यह झूकर झाकर संस्कृति जो विकसित नजर आती है यह कुछ ग्रामीण संस्कृति से संबंधित है। harappa के अंतिम दौर की बात करें तो वहां पर कुछ लोग उस सभ्यता से निकल करके दूसरे क्षेत्रों में जाकर के रहने लगे थे और वह एक अलग संस्कृति का निर्माण करते हैं, जिसमें झूकर झाकर संस्कृति, मालवा संस्कृति, जोरवे संस्कृति, कायथा संस्कृति, इससे भी एक प्रश्न अवश्य आता है। इस प्रकार का भी प्रश्न आप देख करके जाइएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। harappa के बाद की जो संस्कृतियां विकसित हुई हैं उसको क्रम से लगाने के लिए आता है और यह क्रम से लगाने में बहुत से स्टूडेंट गलती कर जाते हैं, तो गलती आप लोग ये ना करें। मैं बता दिया कि इंपॉर्टेंट है, जहां इंपॉर्टेंट बता रहा हूं उस वाले टॉपिक को जरूर देखिए और उसमें अपना कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिए। अगर आप कंफ्यूजन में रहेंगे तो हमेशा कंफ्यूजन बना रहेगा। कंफ्यूजन हमेशा बनाने से बढ़िया है कि आपको जो टॉपिक बताया जा रहा है जहां से प्रश्न बनने की पूरी संभावना और स्टूडेंट गलत करते हैं, स्टूडेंट ज्यादा संभावना स्टूडेंट गलत करते हैं, वही आयोग चुनता है, वही टॉपिक चुनता है, उसी टॉपिक को बार बार क्या करता है, अलग अलग तरीके से बनाता है। तो इस तरीके से अगर आप देखें तो जो इंपॉर्टेंट बताया जा रहा है उस इंपॉर्टेंट टॉपिक को आप क्लियर करके बैठे रहें, क्लियर करके आप एग्जाम की तैयारी की तरफ बढ़ें। ओके, अगर अगर YCT books official को विजिट करें या YCT Exam Preparation एक ऐप्स है, उस ऐप पर आप जाएंगे, डाउनलोड करेंगे प्ले स्टोर से, तो वहां पर इस प्रकार के बहुत से टॉपिक वाइज अलग अलग क्लासिफाइड करके वहां के पूरी लिस्ट मिलेगी, पूरा का पूरा एक डिस्क्रिप्शन मिलेगा, आप उसको पढ़ सकते हैं, क्विज सॉल्व कर सकते हैं। और जो अपने मनचाहे टॉपिक, जो टॉपिक आपको अच्छा लगे, जो टॉपिक में आपको डाउट हो, जो टॉपिक आपको सबसे कठिन लग रहा हो, जो टॉपिक आपका सबसे वीक हो, उस टॉपिक को आप चेक कर सकते हैं, उसको उसमें अपना कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हैं। तो आप YCT exam preparation apps download करिए या पब्लिकेशन डॉट कॉम पर जाकर के आप विजिट करके आप वहां से बुक्स हैं और बहुत सारी बुक्स वहां पर अवेलेबल हैं। और इतिहास से इतिहास के तो बहुत अच्छे क्लासिफाइड करके अलग अलग तरीके से आपको प्रश्न, क्विज, कंटेंट और वन लाइनर, ऑब्जेक्टिव, हर प्रीवियस क्वेश्चंस, हर प्रकार के स्टडी मटेरियल आपको वहां पर मिल जाएंगे। ओके, तो इसमें क्या सही होगा? इसमें अगर बात करें तो इसमें अगर बात करें तो इसमें क्या सही होगा? चन्हूदड़ो। झूकर झाकर संस्कृति का संबंध किससे है? झूकर झाकर संस्कृति का संबंध चन्हूदड़ो से है। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है हमारा, स्वतंत्रता के उपरांत भारत के किस प्रांत से सबसे अधिक सैंधव पुरास्थल खोजे गए? स्वतंत्रता के बाद, आजादी के बाद 1947 के बाद किस प्रांत से सैंधव पुरास्थल सर्वाधिक मात्रा में खोजे गए? ऑप्शन है पश्चिमी उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात और पंजाब। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा गुजरात से। क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा गुजरात में। गुजरात से सर्वाधिक स्थल खोजे जा चुके हैं। ओके, आगे देखते हैं अगला प्रश्न।
सैंधव सभ्यता से संबंधित सर्वाधिक, ये तो हो, सैंधव सभ्यता से संबंधित सर्वाधिक पुरा स्थल किस नदी के तट पर विद्यमान है? अभी पूछा था किस राज्य में सर्वाधिक स्थल खोजे गए, गुजरात में। अभी बात करते हैं सर्वाधिक पुरा स्थल किस नदी के तट पर विद्यमान है, तो किस नदी के तट पर सबसे ज्यादा? ऑप्शन है सिंधु नदी, सतलज, घग्गर और हिंडन। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा क्या? घग्गर नदी। जो घग्गर है सिंधु नदी जो राजस्थान के क्षेत्र में बहती थी वह विलुप्त हो चुकी है, उस नदी के किनारे सर्वाधिक, क्या बताया मैंने, सर्वाधिक पूरा स्थल खोजे गए हैं। सर्वाधिक पुरा स्थल घग्गर नदी के किनारे खोजे गए हैं। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है हमारा, सिंधु वासियों का मुख्य भोज्य पदार्थ क्या था? मुख्य भोज्य पदार्थ कौन से भोजन या कौन से खाने वाली वस्तुएं ज्यादा प्रयोग करते थे? गेहूं और चावल, गेहूं और जौ, चावल और जौ, उपर्युक्त में से कोई नहीं। ऐसा तो नहीं है उपर्युक्त में से कोई नहीं, कुछ नहीं खाएंगे, है? ये तो नहीं है, मजाक कर रहा हूं। ओके, गेहूं और चावल, गेहूं और चावल की बात करें, गेहूं और जौ, तो हमारा इसमें क्या हो जाएगा? गेहूं और जौ सबसे ज्यादा प्रिय पदार्थ था किसका? सिंधुवासियों का मुख्य भोज्य पदार्थ। मुख्य का मतलब है कि इसको जरूर इस्तेमाल करेंगे। जैसे हम लोग क्या है, चावल है और गेहूं है, इसको जरूर इस्तेमाल करते हैं। बाकी दाल है, सब्जी है, फल है, दूध है, दही है, मांस है, इन सब का भी इस्तेमाल करेंगे, लेकिन ये हमारे ऑप्शनल हैं। चावल और गेहूं ये दोनों डेली यूज वाली चीजें हैं, तो मुख्य यही दोनों मानी जाएंगी। लेकिन आज की बात करना, harappa वालों में बात करें तो गेहूं और जौ, गेहूं और जौ दो मुख्य। चावल की बात करें तो चावल harappa के बाद की संस्कृतियों में धीरे धीरे मिलता है, जिसमें मेहरगढ़ था, फिर बाद में खुदाई हुई तो पता चला कि यहाँ पर लहुरा देव कोल्डिहवा में चावल के साक्ष्य, कोल्डिहवा में चावल के साक्ष्य मिले, जो कि 9000 ईसा पूर्व के आसपास, मेहरगढ़ में 7000 ईसा पूर्व के आसपास की बात थी। तो गेहूं और जौ सबसे ज्यादा, क्योंकि यहाँ पर प्राप्त दाने और दाने और साक्ष्यों के आधार पर यह बताया जा सकता है कि गेहूं और जौ वहां के हड़प्पावासी यूज करते थे और मुख्य भोज्य पदार्थ की श्रेणी में आता है। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है हमारा, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए, नीचे दिए गए विकल्पों को सही विकल्प का चयन कीजिए। तो इसमें कुछ विकल्प सूची बनानी है और सूचियों में से चेक करना है कि कौन से विकल्प इसमें से सही होंगे। तो अगर बात करें इसमें तो सूची ए harappa, harappa में समाधान मिला हुआ है। क्या मिला हुआ है? harappa में समाधान। यस, harappa में समाधान है, अर्थात ऑप्शन ए वाला क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा, harappa में समाधान मिला हुआ है। यस। लोथल, लोथल में गोदीवाड़ा, यस, लोथल में गोदीवाड़ा मिला हुआ है। गोदीवाड़ा का मतलब बंदरगाह। और कालीबंगा में नर्तकी मिली है, गलत, बिल्कुल गलत। कालीबंगा में, कालीबंगा में नहीं, मोहनजोदड़ो में लगाना है। ओके, और उसके बाद है मोहनजोदड़ो में जुता हुआ खेत, देखिए उल्टा कर दिया है, ठीक। मोहनजोदड़ो में जुता हुआ खेत नहीं, अर्थात ए और बी सही है, सी डी क्या है? गलत है, सी डी गलत सुमेलित किया गया है। तो हमारा क्या होगा? ए बी, ए बी हमारा क्या डी वाले ऑप्शन में है, ए बी क्या है? सही सुमेलित है, और बाकी ए बी मैं दिखा देता हूं, अगर आपको दिखाई नहीं दे रहा तो मैं दिखा देता हूं। अब देखिएगा इसमें, ओके, अब देखिए इसमें Option number D, option number D, A और बी सही सुमेलित है और सी और डी सही सुमेलित नहीं है। तो harappa में समाधान मिला है, यस। harappa में क्या है? harappa में समाधान मिला हुआ है, यस। दूसरा नंबर क्या था? दूसरा नंबर है लोथल। लोथल में गोदीवाड़ा मिला है, यस, लोथल में गोदीवाड़ा मिला है। कालीबंगा में, कालीबंगा में जूता हुआ खेत मिला है। क्या मिला हुआ है? जूता हुआ खेत। ये बार बार एग्जाम में आता है, ये बार बार एग्जाम में आता है, आप याद रख लीजिएगा। कालीबंगा, कालीबंगा का मतलब होता है काले रंग की चूड़ियां, जो काले रंग के बैंगन से पहने जाते थे, harappa के कालीबंगा नामक स्थल से प्राप्त हुआ है। नर्तकी की मूर्ति, नर्तकी के मोहनजोदड़ो, कौन से? मोहनजोदड़ो नामक स्थल से मूर्ति। ये पीजीटी history में क्वेश्चंस आया और भी कई अन्य एग्जाम में ये क्वेश्चंस आता ही रहता है, अक्सर आता ही रहता है। तो नर्तकी की मूर्ति कहाँ है? मोहनजोदड़ो में। कालीबंगा में जुता हुआ खेत है। लोथल, गोदीबाड़ा, समाधान कहाँ पर है? harappa में समाधान का स्थल प्राप्त हुआ है। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है हमारा, सैंधव सभ्यता के सबसे पूर्वी स्थल आलमगीर का उत्खनन कार्य किया था। सबसे पूर्वी स्थल की बात करें तो सबसे पूर्वी स्थल में आलमगीरपुर है। ओके, सबसे पश्चिमी स्थल की बात करें तो सबसे सुकांगेडोर है। सबसे उत्तरी स्थल की बात करें तो मांडा जम्मू कश्मीर में है। सबसे दक्षिणी स्थल की बात करें तो दायमाबाद। ये आप चार याद रखिएगा, चार अवश्य याद रखिएगा, इसमें आप फंसेंगे नहीं, आपको काफी मदद मिलेगी। ओके, तो आलमगीरपुर, आलमगीरपुर की खोज किसने की? वाई डी शर्मा द्वारा, ए घोष द्वारा, बी के थापर द्वारा, बी बी लाल द्वारा। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा Y D Sharma. Y D Sharma ने आलमगीरपुर की खोज की थी। वाई डी यज्ञ दत्त शर्मा, पूरा नाम क्या है? यज्ञ दत्त शर्मा। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है हमारा, harappa सभ्यता के विशाल नगरों में एक धौलावीरा कहाँ स्थित है? धौलावीरा कहाँ, धौलावीरा कहाँ स्थित है? धौलावीरा सिंध में, पंजाब में, राजस्थान में, गुजरात में। क्या होगा? गुजरात, गुजरात में स्थित है। कितनी बार बताया जाए इसको, गुजरात में स्थित है धौलावीरा। धौलावीरा का मतलब होता है सफेद कुआं। क्या होता है? सफेद कुआं या सफेद जलाशय। यहाँ जलाशय के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, यहाँ युग्मित समाधियां प्राप्त हुई हैं, यहाँ पर अन्य प्रकार के स्टेडियम भी प्राप्त हुए हैं। यहाँ पर, यहाँ धौलावीरा एक ऐसा नगर है जो तीन भागों में बटा है, वन टू तीन। ज्यादातर harappa कालीन जो नगर है दो भागों में बटे हैं, लेकिन लेकिन धौलावीरा तीन भागों में बटा हुआ है। कौन? गढ़ी। नंबर वन क्या है? गढ़ी। नंबर टू, गढ़ी को हम क्या बोल सकते हैं? दुर्ग। क्या बोलेंगे? दुर्ग। दुर्ग का मतलब गढ़ जहां पर निर्माण किया जाता था, दुर्ग है। नंबर टू पर है मध्य, मध्य नगर है। नंबर तीन पर क्या है? निचला नगर है। नंबर तीन पर क्या है? निचला। निचले नगर में कौन रहेंगे? कॉमन पीपल्स। कौन रहेगा? कॉमन पीपल, जन सामान्य लोग। मध्य नगर में कौन रहेंगे? मध्यम वर्ग के लोग रहेंगे। दुर्गों में कौन रहेंगे? सरकारी और व्यापारी, इस प्रकार के लोग रहेंगे। सरकारी, सरकारी अधिकारी और व्यापारी, ये तीन तीनों लोग, ये तीन वर्ग के लोग गढ़ी या दुर्ग में रहेंगे। मध्यम वर्गीय में शिल्पकार वगैरह ये मध्यम नगर में रहेंगे और कृषक वगैरह, कृषक हैं, श्रमिक हैं, ये सब निचले नगर में रहेंगे। ओके, इस तरीके से धौलावीरा में ये साक्ष्य मिले। फिर से बता दें, धौलावीरा में तीन धौलावीरा नगर को तीन भागों में बांटा गया है। धौलावीरा में जलाशय के साक्ष्य, धौलावीरा में स्टेडियम के साक्ष्य मिले हुए हैं। धौलावीरा गुजरात में स्थित है। ओके, आगे देखते हैं, सैंधव सभ्यता का कौन सा स्थल समुद्र व्यापार का मुख्य केंद्र माना जाता है? समुद्र व्यापार, समुद्र व्यापार का मुख्य केंद्र, ऑप्शन है कालीबंगा, harappa, धौलावीरा, लोथल। समुद्र व्यापार का सबसे महत्वपूर्ण केंद्र कौन सा था? जो समुद्रों के रास्ते व्यापार करता था, जल मार्ग से व्यापार करता था, तो क्या होगा? लोथल। लोथल गुजरात में है। यह गोदीवाड़ा है, या बंदरगाह है, डॉकयार्ड है। यहां से, यहां से फारस से व्यापार होता था। कहां से? फारस, फारस, या हम इसको बोले मेसोपोटामिया। क्या बोलेंगे? मेसोपोटामिया। उस समय की जो सभ्यता थी मेसोपोटामिया और मिस्र की सभ्यता, जलीय मार्ग से व्यापार किसके द्वारा होता था? जलीय मार्ग का व्यापार लोथल नामक बंदरगाह से प्रारंभ होता था। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न होगा हमारा, सैंधव सभ्यता मानव इतिहास के किस काल से संबंधित है? सैंधव सभ्यता, सैंधव सभ्यता की बात करें तो इतिहास के किस काल से संबंधित है? ध्यान से देखिएगा, इतिहास के किस काल से संबंधित है। अगर हम ऐतिहासिक काल को हम अलग अलग करें तो मुख्यतः तीन भागों में बांटा गया है। नंबर वन, नंबर वन की बात करें तो नंबर वन में है प्राग, प्राग ऐतिहासिक काल, इसको हम बोलते हैं प्री हिस्ट्री। क्या बोलते हैं इसको? प्री हिस्ट्री बोलते हैं। प्री हिस्ट्री को बोलते हैं प्रागैतिहासिक काल। इसमें मनुष्य लिखना पढ़ना नहीं जानता था, ना तो लिखना जानता था ना तो पढ़ना जानता था। ओके, उसके बाद के चरण की बात करें तो आता है आद्य ऐतिहासिक काल, जिसको हम बोलते हैं प्रोटो हिस्ट्री। क्या बोलते हैं? Proto history. प्रोटो हिस्ट्री में मनुष्य लिखना जानता था, लेकिन उनके द्वारा लिखी गई चीजें हम लोग अभी तक पढ़ नहीं पाए हैं। इसको क्या बोलते हैं? लिखना तो जानता था, लिखना जानता था, लेकिन अभी उनके द्वारा लिखी गई चीजों को हम पढ़ करके समझ नहीं सके, क्योंकि उनकी लिपि इतनी ज्यादा क्लिष्ट होती थी, डिफिकल्ट होती थी, उसके सारे अक्षर, व्याकरण, शब्द जब तक हमें पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध नहीं हो जाते। कई भाषा वैज्ञानिक प्रयास किए, दुनिया के बड़े बड़े भाषा वैज्ञानिक लिंग्विस्टिक प्रयास किए कि सिंधु सभ्यता की लिपि को पढ़ा जाए, देखा जाए और कुछ नई जानकारी सामने आ जाए, लेकिन कोई नहीं पढ़ सका। आप लोगों में से कोई पढ़ के पढ़ेगा तो बता देना, कमेंट करके बता देना कि मैं सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि को पढ़ चुका हूं। मैं भी अभी नहीं पढ़ पाया, ना तो प्रयास ही किया, ना तो प्रयास ही किया और ना पढ़ पाया। ठीक है, प्रयास करूंगा जरूर। ओके, ध्यान दीजिएगा। तीसरा आता है इसमें ऐतिहासिक काल, जिसको हम बोलते हैं हिस्टोरिकल एज। क्या बोलते हैं? हिस्टोरिकल एज। हिस्टोरिकल एज, जिसमें मनुष्य लिखता था, पढ़ता था और उसके द्वारा पढ़ी लिखी गई चीजों को हम लोग समझ सकते हैं, पढ़ सकते हैं, तो इसको हम बोलते हैं ऐतिहासिक काल। फिर से देखेंगे, प्राग ऐतिहासिक में मनुष्य लिखना पढ़ना नहीं जानता था। आद्य ऐतिहासिक काल में मनुष्य जो कुछ लिखा हम नहीं पढ़ पाए। ओके, हिस्टोरिकल काल में एक मनुष्य जो कुछ लिखा उसको हम पढ़े समझे, ये ऐतिहासिक काल है। ओके, तो इसमें क्या हो जाएगा, सैंधव सभ्यता की लिपि को लिखे हैं लेकिन हम नहीं पढ़ पाए, तो किसका संबंध है, क्या है, किससे है? आद्य ऐतिहासिक काल से। किससे है? आद्य ऐतिहासिक काल से है। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में कौन सा harappa पुरा स्थल हिंदू कुश पर्वत श्रृंखला के उत्तर में है? हिंदू कुश, हिंदू कुश कहां पर है? हिंदू कुश अफगानिस्तान में है। हिंदू कुश कहां पर है? अफगानिस्तान। अफगानिस्तान के उत्तर में, अफगानिस्तान के उत्तर में जाएंगे तो एकदम अफगानिस्तान के उत्तरी छोर की तरफ पहुंच जाएंगे। तो अफगानिस्तान में कौन कौन से स्थल हैं देखते हैं। चन्हूदड़ो, मकरान, मांडा, सोरतु, घई। चन्हूदड़ो नहीं, ये चन्हूदड़ो नहीं होगा। क्या है? चन्हूदड़ो, चन्हूदड़ो नहीं होगा। मकरान, मकरान थोड़ा सा लग रहा है मकरान होगा। और मांडा, मांडा तो जम्मू कश्मीर में है, ठीक है। सोरतुघई, यस, सोरतुघई हमारा सही होगा। सोरतुघई क्यों? सोरतुघई अफगानिस्तान में। अफगानिस्तान में दो स्थल मिले हुए हैं, कौन कौन से? दो स्थल, एक है सोरतुघई, दूसरा आप कमेंट करके बता सकते हैं। दूसरा कौन सा है कमेंट करके बताइए, अभी बताइए, नहीं तो फिर हम बता दें, हम बता देंगे तब कमेंट करेंगे तो फिर आपको लगेगा कि कॉपी किया गया। मुंडी गाक, क्या है? मुंडी गाक। दूसरा क्या है? पहला है सोरतुघई, दूसरा है मुंडी गाक। ये दो स्थल कहां मिले हुए हैं? अफगानिस्तान में मिले हुए हैं। कहां पर? अफगानिस्तान में मात्र दो स्थल मिले हुए हैं। कौन से? सोरतुघई और दूसरा क्या है? मुंडी, मुंडी गाक। ओके, ये दोनों हमारा उत्तर क्या होगा? harappa पुरा स्थल हिंदू कुश पर्वत श्रृंखला के उत्तर में कौन है? सोरतुघई है। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न हमारा है, नवदा टोली, एरन तथा नागदा की मालवा संस्कृति 1700 से 1200 ईस्वी किस संस्कृति का प्रमाण है? नवदा टोली एक स्थल है, एरन एक स्थल है, नागदा ये एक स्थल है। बताया जाता है कि मालवा संस्कृति 1700 से 1200, कितना? 1700 से 1200, 1200 ईसा पूर्व बीसीई, ओके, ईसा पूर्व का प्रमाण है। किस स्थल से संबंधित है? ओके, harappa से, गैर harappa से, harappa पूर्व से या harappa के पश्चात? harappa के पश्चात। तो देखते हैं इसमें क्या होगा। harappa, harappa कालीन तो ये नहीं, मालवा संस्कृति harappa कालीन तो नहीं है, बिल्कुल नहीं है। गैर harappa, यस, गैर harappa हो सकता है। harappa पूर्व, harappa के पहले बिल्कुल नहीं है। harappa के पश्चात, यस, harappa के पश्चात। मालवा संस्कृति का संबंध किससे है? harappa के पश्चात। यहाँ टाइम दे दिया है तब भी आप कंफ्यूज है। टाइम दिया है ना इसमें, क्या दिया है? 1700 से 1200, harappa के पश्चात की बात की जा रही। तो harappa के पश्चात वाला उत्तर हमारा क्या होगा? सही होगा। मालवा संस्कृति इसलिए कहते हैं, इसको हम दिखा देते हैं, मालवा संस्कृति इसलिए कहते हैं क्योंकि नवदा टोली, एरन और नागदा ये राजस्थान से लेकर के मालवा तक, मालवा मध्य प्रदेश जो मालवा का पठार है वहां तक फैला हुआ है। वहां तक फैले होने की वजह से इसका नाम क्या है? ये मालवा के पठार तक फैला है, इसलिए इसका नाम रखा गया मालवा संस्कृति। क्या नाम रखा गया है? मालवा संस्कृति।
मालवा संस्कृति। मालवा संस्कृति 1700 से 1200 ईस्वी तक मानी जाती है। ओके, इसके अलावा भी harappa के पश्चात, harappa के पश्चात और भी संस्कृतियां हैं। harappa के पश्चात और संस्कृतियां हैं। कौन सी संस्कृति है? harappa के पश्चात की बात करें तो जैसे कायथा संस्कृति, क्या है? कायथा, कायथा संस्कृति है। और कौन संस्कृति है? जोरवे संस्कृति है। कौन सी? जोरवे संस्कृति। और कौन सी संस्कृति है? आहाड़ संस्कृति। कौन सी? आहाड़ संस्कृति है। और कौन सी संस्कृति है? आपको कायथा संस्कृति, जोरवे संस्कृति, आहार संस्कृति, मालवा संस्कृति। कौन सी संस्कृति? मालवा संस्कृति। और कौन सी है? झूकर झाकर संस्कृति। कौन सी है? झूकर झाकर, झूकर, झूकर झाकर, झूकर झाकर संस्कृति, झूकर झाकर संस्कृति। ये संस्कृतियां harappa सभ्यता के बाद विकसित हुई हैं और इन सड़क, इन, इन, इन सारी संस्कृतियों को अर्ध ग्रामीण अर्थात नगरीय और ग्रामीण दोनों के साक्ष्य यहाँ पर प्राप्त होते हैं। कायथा संस्कृति, जोरवे संस्कृति, आहाड़ संस्कृति, मालवा संस्कृति, झूकर झाकर संस्कृति ये harappa के पश्चात विकसित हुई है। इसकी अगर देखें प्लेलिस्ट अगर देखेंगे तो YCT publication dot com पर आपको ये पूरी लिस्ट मिल जाएगी और सही कालक्रम भी बताया जाएगा और सही कालक्रम के साथ साथ यह कौन कौन से साक्ष्य भी प्राप्त किए गए हैं तो आसानी से आप यहां से देख सकते हैं। ओके, अब देखते हैं अगला महत्वपूर्ण प्रश्न। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न हमारा है, सिंधु घाटी की सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी? किसके समकालीन नहीं थी? क्या पूछा है? किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी? ठीक है, मिस्र के समकालीन, मेसोपोटामिया की सभ्यता, चीन की सभ्यता, क्रीट की सभ्यता। तो इसका सही उत्तर होगा चीन की सभ्यता के समकालीन नहीं थी। किसके समकालीन थी? चीन की सभ्यता के समकालीन नहीं थी, यह हमारा सही उत्तर होगा। तो किसके समकालीन थी? मिस्र और मेसोपोटामिया। किसके समकालीन थी? मिस्र और मेसोपोटामिया के समकालीन थी। मिस्र की सभ्यता और मेसोपोटामिया जो फारस की सभ्यता है, जो वर्तमान में फारस की खाड़ी के पास वाले सभ्यता की क्षेत्र है, वहां पर इन दोनों के समकालीन सभ्यता थी। मिस्र की सभ्यता के प्रमाण भी मिले हैं, साक्ष्य भी मिले हैं, कुछ मुहरें या सील भी प्राप्त हुई हैं और मेसोपोटामिया से भी व्यापार के साक्ष्य मिले हैं, जो कि लोथल से मेसोपोटामिया का व्यापार होता था। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न हमारा है, निम्न में कौन सा harappa नगर तीन भागों में विभाजित है? कौन सा harappa का नगर तीन भागों में विभाजित है? कालीबंगा, harappa, लोथल, धौलावीरा। तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? धौलावीरा। धौलावीरा तीन भागों में विभाजित है। कौन कौन से? दुर्ग, दुर्ग बोले या गढ़ी बोले, क्या बोले? दुर्ग बोले या गढ़ी बोले। इंग्लिश में एक वर्ड इसके लिए इस्तेमाल करते हैं सिटेडल। क्या बोलते हैं? सिटेडल। सिटेडल का मतलब होता है कि ऊंचाइयों पर बना हुआ मकान, मतलब कि कुछ पक्के चबूतरे होंगे उसके ऊपर मकान बनाए जाते थे। दूसरा है मध्यम नगर, अभी मैंने बताया था। दूसरा है मध्य नगर, दूसरा मध्य नगर, यहाँ पर व्यापारी वर्ग के लोग ज्यादा रहा करते थे। तीसरा नगर है इसमें निचला नगर। क्या है? निचला नगर, लोअर टाउन जिसको बोलते हैं, निचला नगर, लोअर टाउन। तो इसमें कौन सा? धौलावीरा तीन भागों में विभाजित है। नंबर वन दुर्ग या गढ़ी, नंबर टू मध्य नगर या जो कारखाने व्यापारियों का नगर होता था, तीसरा है निचला नगर। तो यह धौलावीरा तीन भागों में विभाजित है। धौलावीरा कहाँ है? गुजरात में। कहाँ पर है? गुजरात में है। लोथल कहाँ पर है? गुजरात में है। और कालीबंगा कहाँ पर है? राजस्थान में है। harappa कहाँ पर है? harappa पश्चिमी पंजाब में है। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है हमारा, गोदीवाड़ा का साक्ष्य harappa संस्कृति के किस स्थान से प्राप्त हुआ है? गोदीवाड़ा का साक्ष्य, किसकी साक्ष्य बात कर रहा है? गोदीवाड़ा। गोदीवाड़ा का मतलब बंदरगाह। harappa, धौलावीरा, लोथल, रंगपुर। तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा हमारा? लोथल। गोदीवाड़ा का साक्ष्य में लोथल से मिला हुआ है। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, अधोलिखित में सैंधव पुरा स्थल महानगर माना जाता है। महानगर, सैंधव का महानगर कौन सा, किसे माना जाता है? चन्हूदड़ो, रोपड़, सुरकोटदा और राखी गढ़ी। तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा राखी गढ़ी। क्या हो जाएगा? सैंधव पुरा स्थल महानगर के नाम से जाना जाता है राखी गढ़ी। राखी गढ़ी की बात की जा रही है। राखी गढ़ी को थोड़ा सा देखते हैं। सिंधु सभ्यता की खोज राय बहादुर दयाराम साहनी ने की थी। सैंधव नगरीय और कांस्ययुगीन सभ्यता थी। सैंधव सभ्यता के परिपक्व अवस्था के स्थलों में छह स्थल जो परिपक्व अवस्था में थी, परिपक्व का मतलब पूर्ण विकसित अवस्था में पाए गए। उन छह स्थलों की बात करें तो उन छह स्थलों में अगर बात करें तो छह स्थल कौन कौन से हैं? छह स्थल में है नंबर वन harappa, मोहनजोदड़ो, कालीबंगा, राखीगढ़ी, धौलावीरा और लोथल। छह हो गए, छह हो गए कि नहीं हो गए? जोड़िए आप, आपको जोड़ना है। harappa, मोहनजोदड़ो, कालीबंगा, राखीगढ़ी, धौलावीरा, लोथल, ये क्या है? परिपक्व harappa सभ्यता के स्थल माने गए हैं। परिपक्व मतलब पूर्ण विकसित नगर या स्थल माने गए हैं। आगे देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न हमारा है, झूकर संस्कृति एक, झूकर संस्कृति एक है, क्या है? झूकर संस्कृति क्या है? क्या है झूकर संस्कृति? अभी मैंने बताया झूकर झाकर संस्कृति। harappa के बाद जो संस्कृतियां विकसित हुई थी उनको झूकर झाकर संस्कृति बोलेंगे। क्या है? प्रारंभिक harappa संस्कृति गलत काटो, परिपक्व harappa संस्कृति इसको भी गलत काटो, हड़प परवर्ती harappa संस्कृति, यस, ये परिवर्ती मतलब कि harappa के बाद की संस्कृति है। ओके, उपरोक्त में से कोई नहीं, इसको भी गलत काटो, सब गलत कट गए, बच रहा एक परिवर्ती harappa संस्कृति। झूकर झाकर संस्कृति क्या है? परिवर्ती harappa संस्कृति है। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है हमारा झूक, अगला प्रश्न है गोदीवाड़ा का साक्ष्य harappa सभ्यता, harappa संस्कृति के किस स्थल से प्राप्त हुआ है? गोदीवाड़ा का साक्ष्य लोथल से प्राप्त हुआ है। कहां से प्राप्त हुआ? लोथल से प्राप्त हुआ है। harappa, harappa से समाधान मिला है, धौलावीरा से सफेद कुआं मिला हुआ है, स्टेडियम के साक्ष्य मिले हुए हैं। ओके, और रंगपुर जो भादर नदी के किनारे पर है, ये भी है गुजरात में, यहाँ पर वक्राकार ईंटें मिली हुई हैं। वक्राकार मतलब डिजाइनदार गोल गोल ईंटें मिली हुई हैं, ठीक है, जैसे गोल गोल ईंटों से पिलर बनाए जाते थे या अन्य प्रकार की डिजाइन बनाई जाती थी। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न हमारा है, harappa संस्कृति के किस स्थल से जुते हुए खेत का प्रमाण मिला है? क्या जुते हुए खेत का प्रमाण? harappa, कालीबंगा, लोथल, रोपड़। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? कालीबंगा। कालीबंगा से जुता हुआ खेत मिला है। या कभी कभी ऐसा पूछ लेता है, हल के निशान, हल के निशान किस स्थल से मिले हुए हैं? हल के निशान का मतलब है, जैसे आप गांव में देखेंगे जो खेत होता है, खेत की जुताई कर दी जाती है तो वहां पे हल की रेखाएं बन जाती है। हल की रेखा को क्या कहते हैं? सीता। क्या कहेंगे? सीता। वैदिक काल में पढ़ाऊंगा उसको, ठीक है। हल के जो निशान मिले हुए हैं वो कहां से मिले हुए हैं? वो मिले हुए हैं कालीबंगा से। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला और लास्ट प्रश्न है हमारा, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए और कूट के द्वारा सही उत्तर दीजिए। यहां पर सूची है, क्या सूची है? सूची देख लेते हैं। harappa, हड़प ए नंबर ए, एक तरफ स्थल दिए गए हैं, एक तरफ वहां पर क्या क्या चीजें प्राप्त की गई है। ओके, तो harappa में कर्मचारियों का निवास था। यस यस यस, harappa में कर्मचारियों का निवास था, या एक हो जाए वन का मतलब ए का वन। ओके, harappa में कर्मचारियों का निवास था, ऐसा माना जाता है, अभी कंफर्म नहीं है, ऐसा माना जाता है कि harappa और मोहनजोदड़ो दो प्रमुख नगर थे। अभी मैंने छह नगर बताया, छह परिपक्व नगर थे, दो प्रमुख नगर थे, इन्हीं दोनों में से कोई राजधानी रही होगी। हाँ, और बताया जाता है स्टुअर्ट पिगट महोदय ने harappa और मोहनजोदड़ो को विशाल साम्राज्य की जुड़वा राजधानी कहा है। क्या कहा है? विशाल साम्राज्य की जुड़वा राजधानी कहा है। किसने? स्टुअर्ट पिगट महोदय ने। स्टुअर्ट पिगट महोदय ने harappa और मोहनजोदड़ो को विशाल साम्राज्य की जुड़वा राजधानी कहा है। लेकिन यह कंफर्म नहीं harappa को राजधानी माना या मोहनजोदड़ो को राजधानी माना या दोनों को राजधानी माना या किसी को राजधानी नहीं माना। समझ नहीं समझे? तो इसमें क्या है, harappa कर्मचारियों का निवास था, क्योंकि यहां पर कई प्रकार के कर्मचारियों के रहने के लिए भवन प्राप्त हुए हैं, दुर्ग प्राप्त हुए हैं। लोथल में गोदीबाड़ा है, यस यस, लोथल में गोदीबाड़ा कितनी बार बताया मैंने आपको। कालीबंगा, कालीबंगा से नर्तकी की मूर्ति मिली हुई है, गलत है, कालीबंगा से नर्तकी की मूर्ति नहीं है, कालीबंगा से नहीं, कालीबंगा से जुता हुआ खेत मिला हुआ है, तो क्या हो जाएगा हमारा फोर हो जाएगा। ओके, अब फिर है मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो से नर्तकी की मूर्ति मिली हुई है, ये तीसरे में है, तो क्या सही हो जाएगा one two four three, one two four three ये है डी में, वन टू फोर थ्री हमारा सही हो जाएगा। आप जब इस तरीके से मिलान करेंगे तो आपको मिल जाएगा, या कहिए तो मिलान करके बता दूं, देख लीजिए एक बार, ठीक है, एक बार देख लीजिए।
यहां पर हम लिखते हैं A B C D. A में क्या है? harappa. ए में क्या है? harappa. बी में क्या है? बी में है लोथल। बी में क्या है? लोथल। और सी में क्या है? सी में कालीबंगा, कालीबंगा। सी में है कालीबंगा। और डी में क्या है? डी में है मोहनजोदड़ो। क्या है इसमें? मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो। अब देखो क्या क्या मिला है। harappa में मिला है कर्मचारियों का निवास। क्या मिला हुआ है? ये है कर्मचारी, कर्मचारी बोले या राज कर्मचारी बोले, कर्मचारियों का निवास मिला हुआ है, कर्मचारियों का निवास स्थल मिला हुआ है। जैसे आज भी सरकारी कॉलोनी या फ्लैट या क्वार्टर मिलते नहीं है, वैसे उस समय भी था। लोथल में क्या मिला हुआ है? गोदी बाड़ा मिला हुआ है। क्या मिला हुआ है? गोदी बाड़ा। और कालीबंगा में क्या मिला हुआ है? जूता हुआ खेत। क्या मिला हुआ है? जूता हुआ, जूता हुआ खेत मिला हुआ है या हल के निशान मिले। मोहनजोदड़ो से नर्तकी मिली हुई है। क्या मिली हुई? नर्तकी। इसका अगर हम मिलाएंगे तो वन टू फोर थ्री, तो one two four three, one two four three हमारा किधर है? ऑप्शन नंबर डी में है। ये आज का सुपर थर्टी क्वेश्चंस रहा। और इस तरीके से व्याख्या सहित बहुत महत्वपूर्ण कंटेंट के साथ हम आपसे मिलते रहेंगे। ओके, आप बने रहिए, चैनल को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और YCT books Official को दोस्तों में शेयर करके एकदम फैला दीजिए कि आपके एग्जाम की तैयारी के लिए आप एकदम उठ जाइए, जग जाइए और फॉर्म भर करके एकदम रातों दिन मेहनत करिए, पसीना बहाएंगे तभी जाकर के आपको इसकी कामयाबी और इसकी कीमत, असली कीमत आपको मिलेगी, बेकार नहीं जाएगी और ना बेकार जाने दिया जाएगा। Okay, thank you so much.